होम पेज डिज़ाइन करते वक्त सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है उसका hero section design करना, जिसमें सबसे ज़्यादा टाइम भी लगता है और सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव भी वही होना चाहिए, क्योंकि जब भी कोई वेबसाइट पे आता है उसी को देखकर डिसाइड करता है कि आपकी वेबसाइट कितनी पावरफुल है। और डिज़ाइनर्स को इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और कन्फ्यूज़न भी बहुत होती है कि किस टाइप का स्ट्रक्चर उन्हें रखना चाहिए। तो आज सारे बेस्ट पॉसिबल स्ट्रक्चर आज हम इस क्लास में देखेंगे कि कितने टाइप के स्ट्रक्चर आप यूज़ कर सकते हो एक हीरो सेक्शन बनाने के लिए। एंड आई वुड रिकमेंड आप इस क्लास को पूरा देखें, क्योंकि इस क्लास को देखने के बाद हीरो सेक्शन के लिए कभी भी आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहने वाली है। So without any further delay let's get into the classroom. All right, तो यहाँ पे हम हीरो सेक्शन के सारे स्ट्रक्चर्स एक्सप्लोर करेंगे और ट्रस्ट मी, अगर आप ये पूरी क्लास देख लेते हो तो आपको कभी भी हीरो सेक्शन बनाने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। इवन आप क्रिएटिव से क्रिएटिव भी हीरो सेक्शंस बना सकते हो। तो सबसे पहला जो स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है उसमें चार कंडीशन मैंने डिफाइन की है, जहाँ पे लेफ्ट कंटेंट हो सकता है, राइट में इमेज हो सकती है इंडिपेंडेंट। दूसरी कंडीशन है लेफ्ट में कंटेंट हो सकता है और राइट में वेक्टर हो सकता है। पहले इमेज थी, अब यहाँ पर ग्राफिक वेक्टर हो गया। और तीसरे में मैंने यहाँ पे दिया है इमेज प्लस ग्राफिक। इन सबके भी एग्जाम्पल भी देखेंगे, जस्ट अभी आप इसको समझ लीजिए क्या मैंने इसमें दिया है। So left content and right video, right में हम वीडियो भी प्ले कर सकते हैं। तो इन सब के एग्जाम्पल देखेंगे, नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं पहले स्ट्रक्चर कैसा दिखता है। तो आपने बहुत सारी वेबसाइट में देखा होगा मोस्टली इसी तरीके का स्ट्रक्चर यूज़ होता है। लेफ्ट में हमारा कंटेंट होता है, हेडिंग, सब हेड एंड सिटी होता है, एंड राइट में एक इंडिपेंडेंट इमेज डाल दी जाती है। सो ये हमारा कुछ इस तरीके का हीरो सेक्शन हमारे बनते हैं जो कॉमन होते हैं। इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं कि किस तरीके से ये दिखता है इमेज वाला। सो यहाँ पे एग्जाम्पल पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हो सेम स्ट्रक्चर इन्होंने भी यूज़ किया है। तो जितनी भी आप वेबसाइट देखोगे 50% में यही स्ट्रक्चर आपको मिलता है। यहाँ पर इमेज है, यहाँ पे आपका लेफ्ट में कंटेंट है। ये पूरा हीरो सेक्शन आपका अबव द फोल्ड इस तरीके से कवर्ड है। सेकंड ऑप्शन अगर हम देखें तो सेकंड में मैंने आपको बोला है कि इंस्टेड ऑफ इमेज, पहले में हमने देखा था इमेज थी, अब यहाँ पे आप ग्राफिक भी यूज़ कर सकते हो। तो ये तीन ऑप्शंस हैं, तीन एग्जाम्पल्स हैं, इनको हम देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पे लेफ्ट में कंटेंट है और ये एक ग्राफिक है जो मैनुअली बनाया गया है, कस्टम बनाया गया है और एनिमेटेड भी है। तो इस तरीके का भी आप यूज़ कर सकते हो। तो दो स्ट्रक्चर ये इस तरीके के रेडी हो जाते हैं। इसका एक और ऑप्शन देख लेते हैं स्पॉटिफाई का। सो स्पॉटिफाई में भी यही किया है, लेफ्ट में कंटेंट है और ये कैराउजल है और ये सारा वेक्टर में बनाया हुआ है, ये इमेजेस नहीं है, ये पूरा वेक्टर इन्होंने क्रिएट किया है। तो दो एग्जाम्पल हमने इस स्ट्रक्चर के देख लिए। तीसरे एग्जाम्पल में भी हम देखेंगे, यहाँ पे भी लेफ्ट कंटेंट है प्लस यहाँ पर ये पूरा वेक्टर, एनिमेटेड वेक्टर यहाँ पर इन्होंने यूज़ किया है। तो इस तरीके का स्ट्रक्चर भी हम यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली स्ट्रक्चर सेम है बट कंडीशंस अलग अलग हैं। जैसे मैंने चार कंडीशंस आपको दिखाई थी, एक बचता है वीडियो, तो वीडियो भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो इन चारों के अलावा इस स्ट्रक्चर में I don't feel कि आपको कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। एक स्ट्रक्चर हमने कंप्लीट यहाँ पे कर लिया है। तो थर्ड जो कंडीशन है, पहले मैंने इमेज कवर कर ली और फिर वेक्टर कवर कर लिया, अब इन दोनों का कॉम्बिनेशन। तो क्रिएटिवली काफ़ी लोग ये सब कर रहे हैं, तो इसका एक एग्जांपल है होस्टिंगर। सो होस्टिंगर में आप देखोगे तो ये पीछे वेक्टर है और ऊपर इन्होंने इमेज यूज़ कर ली सेम स्ट्रक्चर में। तो स्ट्रक्चर एक ही है, लेकिन कंडीशंस बहुत सारी इन्होंने यूज़ कर ली हैं। इसके बाद इसी स्ट्रक्चर में जो मैंने आपको वीडियो वाला बताया है, और यहाँ पे डेडिकेटेड इमेज नहीं है, यानी कि फुल विड्थ इमेज है 50% में। ये भी एक स्ट्रक्चर है, यहाँ पे सेंटर में कंटेंट हमारा कर सकते हैं, इवन लेफ्ट में भी कर सकते हैं इस वाले स्ट्रक्चर में। सो इसका एग्जाम्पल देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो ये फुल स्क्रीन हमारा एक लेआउट है, और आप इसको कमांड माइनस प्लस करके भी देखोगे तो भी 100% में ये आपको मिलेगा। 50% में ये आपकी वीडियो प्ले हो रही है यहाँ पर, और 50% में आपका कंटेंट है। तो ये भी आप स्ट्रक्चर यूज़ कर सकते हो। बेसिकली एक ही स्ट्रक्चर है, इनके वेरिएशंस मैंने अभी तक कवर किए हैं। सेकंड स्ट्रक्चर पे मूव करते हैं। सेकंड स्ट्रक्चर है हमारा जिसमें centre text and bottom background image और ग्राफिक होता है। सो, किस तरीके का है वो भी हम इसका स्ट्रक्चर पहले देखते हैं। इस तरीके के स्ट्रक्चर्स आपने काफ़ी देखे होंगे। मैं ये बोलूँगा ये ज़्यादातर प्रोडक्ट में देखने को मिलते हैं। इतने सारे एग्जाम्पल मैंने इसीलिए दिए हैं सो दैट आप लेटेस्ट से लेटेस्ट प्रोडक्ट में भी देख पाओ कि सब इस तरीके से यूज़ कर रहे हैं। इसमें क्या है, सेंटर में आपका पूरा कंटेंट एंड सीटीए डल जाता है, नीचे ये पूरी इमेज ज़रूरी नहीं है पूरी ही यूज़ हो, एग्जाम्पल से आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। हर तरीके के एग्जाम्पल इसके अंदर इंक्लूड हैं। तो ये सारे एग्जाम्पल मैं ओपन कर लेता हूँ अभी। तो यहाँ पर आप इस website में देख सकते हो सेम स्ट्रक्चर इन्होंने यूज़ किया है और नीचे पूरी इमेज को यूज़ नहीं किया है, थोड़ा सा हल्का सा इन्होंने इमेज को दिखा दिया है, पीएनजी फॉर्मेट में इनका ये इमेज है। इसके बाद सेम स्ट्रक्चर यहाँ पे भी दिखने को मिलेगा, यहाँ पे भी सेंटर में है और नीचे एक इन्होंने इमेज दे दी है। एंड आगे भी अगर आप देखेंगे एक ये ओरिगेमी स्टूडियो 3 है, इसमें भी कंटेंट दिया है और नीचे सेम तरीके की इमेज दी है। सो जितने भी लेटेस्ट प्रोडक्ट बन रहे हैं वो इसी फॉर्मेट पे बन रहे हैं। तो आप कह सकते हैं कि लेटेस्ट स्ट्रक्चर है, इस पर आप ज़्यादातर चीज़ें डिलीवर कर सकते हैं। यहाँ पे भी आप देखोगे तो इसी तरीके का स्ट्रक्चर इन्होंने यूज़ किया है। एंड Figma आप सब लोग जानते होंगे, Figma पे काम भी करते होंगे, बीइंग ए डिज़ाइनर आपको पता होगा Figma क्या काम करता है। तो आपको यहाँ पे भी ये एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। नीचे आप पूरा देख सकते हो, पूरा एरिया कवर किया है इन लोगों ने और ऊपर ये कंटेंट इन्होंने दिया है। इसके बाद एक और एग्जाम्पल देखते हैं। ये एग्जाम्पल मैंने क्यों ऐड किया है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ मोबाइल की इमेज है, पूरी इमेज इन्होंने कैप्चर नहीं की, बट हाँ एक एरिया इन्होंने ले लिया, स्ट्रक्चर हमारा सेम है। तो ये सारे एग्जाम्पल आप यूज़ करके इस तरीके का स्ट्रक्चर यूज़ कर सकते हो किसी भी लेआउट में। तो ये दो तरीके के स्ट्रक्चर हमने देख लिए हैं। थर्ड जो हमारा स्ट्रक्चर है वो centre text and background image का होता है। सो ये कैसे काम करता है इसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे पूरी इमेज होती है बैकग्राउंड में और बीच में एक टेक्स्ट होता है। इसके भी कुछ एग्जाम्पल्स हम यहाँ पे देख लेते हैं।
तो यहाँ पर आप इस website को देख सकते हो, पीछे एक पूरी इमेज यूज़ किया है एनिमेटेड सी, और यहाँ पर कंटेंट दिया है। तो फुल स्क्रीन एक बैनर इन्होंने क्रिएट किया हुआ है यहाँ पर। एंड दूसरे ऑप्शन में भी आप यही सारी चीज़ें देखोगे तो यहाँ पे कुछ वेक्टर है बेसिकली, लेकिन एक इमेज की तरह ट्रीट किया है इसको और सेंटर में कंटेंट दिया है। एंड इस वाले में भी ऑप्शन में यही सब चीज़ें इन्होंने की है, कैरोजल इस तरीके से बनाया है, पीछे इमेजेस एंड ऊपर कंटेंट दिया है विद सीटीए। एंड यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंट है, इमेज नहीं है, पूरा एक ग्रेडियंट के साथ कस्टम ग्राफिक इन्होंने बनाया है एंड उसके ऊपर यहाँ पर कंटेंट दे दिया है। तो ये कुछ इस स्ट्रक्चर को बिलोंग करते हैं। सो, इस स्ट्रक्चर के कुछ एग्जाम्पल्स हमने देख लिए। अब हम चलते हैं अपने फोर्थ स्ट्रक्चर पे, किस तरीके का वो दिख सकता है, कैसे हम उस पर काम करेंगे। Left content and full screen. अब इसमें थोड़ा सा लूप होल्स हैं, समझना पड़ेगा कैसे काम करता है। सो, यहाँ पे आप देखोगे पूरी स्क्रीन है, लेकिन यहाँ पे लेफ्ट में कंटेंट है। इसका पहले एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरीके से ये चीज़ें काम करती हैं। सो, यहाँ पर एक इमेज ली गई है जिसका सब्जेक्ट राइट में है और लेफ्ट में ब्लैंक इमेज है। जब भी आप इमेज कोई सेलेक्ट करो तो ऐसी करो जहाँ पे राइट में आपका सब्जेक्ट फोकस में हो और लेफ्ट में आपका कंटेंट इजीली आ जाए, तो सो दैट आपका डिज़ाइन बैलेंस लगे। अगर आप यहाँ पे देखोगे सारा सब्जेक्ट राइट में है और लेफ्ट में कंटेंट है, यहाँ पे भी आप राइट में देखोगे तो बैलेंसिंग अच्छे से यहाँ पे मेंटेन हुई हुई है। एक ये स्ट्रक्चर होता है जिसको आप क्रिएटिवली यूज़ कर सकते हो। जितनी भी आप creative website देखते होंगे उसमें इसी तरीके का स्ट्रक्चर यूज़ किया जाता है। इसके बाद जो हमारा फिफ्थ स्ट्रक्चर है उसमें सेंटर कंटेंट होता है एंड रैंडम ग्राफिक साइडों में डाल दिए जाते हैं। काफ़ी website में ये देखने को मिलता है। तो इसका स्ट्रक्चर देखने के लिए यहाँ पे आप देखो कि कुछ एग्जांपल मैंने दिए हैं और यहाँ पे भी आप ऑब्जर्व कर सकते हो कैसे एक वर्क कर रहा है। एक पूरी बैकग्राउंड है जो एक सॉलिड कलर हो सकती है, ग्रेडियंट हो सकता है। यहाँ पे इमेज आप दे दो कोई, या फिर आप स्कैटर्ड ग्राफिक भी दे सकते हो, सेंटर में आपका कंटेंट आ जाएगा। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हम यहाँ से एक्सप्लोर कर लेते हैं। तो इस एग्जाम्पल में भी आप यहाँ पर देख सकते हो चारों तरफ स्कैटर्ड ग्राफिक हैं और सेंटर में कंटेंट है। ये भी एक हीरो सेक्शन है। सो क्रिएटिव से क्रिएटिव भी आप बना सकते हो, कस्टम बना सकते हो। दूसरे वाला यहाँ पे स्पॉटिफाई का एग्जाम्पल हम देखेंगे। स्पॉटिफाई में भी इन्होंने यही किया है कि बीच में सेंटर में इनका कंटेंट है और साइड में सारा आप देख रहे हो कि कितने अच्छे से स्कैटर करा रखा है। सो यहाँ पर इस तरीके का स्ट्रक्चर भी आप यूज़ कर सकते हो। सो ये थे पांच आपके स्ट्रक्चर्स जिसके थ्रू आप बढ़िया से बढ़िया हीरो सेक्शन बना सकते हो। क्योंकि जब किसी भी डिज़ाइनर के पास कोई रिक्वायरमेंट आती है, सबसे ज़्यादा कन्फ्यूज़न उसको हीरो सेक्शन में होती है, यार कैसा स्ट्रक्चर मुझे रखना चाहिए। और मैं ये मानता हूँ अगर आप ये क्लास अगर आपने पूरी देखी होगी तो इन फ्यूचर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होने वाली है। सो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। आई बिलीव कि आपको हीरो सेक्शन से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस के आंसर यहाँ पर मिल गए हों और ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल भी हो। इवन ये आपके लिए website के लिए ही नहीं होगी, अगर आप कोई क्रिएटिव पोस्ट भी बनाते हो, बैनर भी डिज़ाइन करते हो, तो हर जगह यही पैटर्न्स फॉलो होते हैं। सो अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें वीडियोस को। Thank you so much.